ओम शांति। हर हफ्ते हम आप सभी से मिलते हैं और आप सभी के सम्मुख बहुत सुंदर अनुभवों की लेन देन लेकर आते हैं। ऐसे अनुभव जो कि हमारे समर्पित भाई बहनों ने किए या फिर घर गृहस्थ में रहते हुए हमारे युगल भाई बहनों ने किए। लेकिन अनुभव अनुभव ही है और अनुभव की अथॉरिटी बाबा हमें बनाना चाहते हैं। ऐसा ही बहुत सुंदर अनुभव आज फिर से हम आप सभी के बीच लेकर पहुँचे हैं। एक ऐसी ही महान हस्ती का जिसको हर कोई जानता है। हमारे ईश्वरीय यज्ञ में आपको ऐसी कोई भी आत्मा नहीं होगी जो नहीं जानती या नहीं पहचानती। आपका व्यक्तित्व ही बहुत ही प्रतिभाशाली है। हम बात कर रहे हैं आदरणीय मनोरमा दीदी की। आप इलाहाबाद से बिलोंग करते हैं और अपनी सेवाएं आप संपूर्ण रूप से यज्ञ में दे रहे हैं 1970 से। 1960 में आप ज्ञान में आए और 1970 में आप समर्पित हो गए। आपका व्यक्तित्व दर्शाता है कि आपने अपने जीवन में बहुत कुछ हासिल किया है, चाहे वह क्षेत्र हो काव्य का, चाहे वो क्षेत्र हो साहित्य का, आपने हमेशा ही उसमें अव्वल दर्जा प्राप्त किया है। चाहे कैसी भी भाषण प्रतियोगिता हो, चाहे डिबेट कंपटीशन हो, आपने सदा ही उच्च स्तर पर आकर के उसमें हिस्सा ही नहीं लिया, लेकिन सदा ही विजेता भी रहे हैं। ऐसी प्रतिभाशाली आत्मा आज हमारे साथ जुड़ी हैं इस बहुत सुंदर अनुभवों की लेन देन के कार्यक्रम में। आपने बहुत सारी सेवाएं यज्ञ में रह कर के की हैं और अपनी पहचान बनाई है। आप मीडिया विंग के जोनल कोऑर्डिनेटर के रूप में और यूथ विंग के जोनल कोऑर्डिनेटर के रूप में अपनी सेवाएं दे चुके हैं और वर्तमान समय रिलीजियस विंग के चेयरपर्सन के रूप में आप अपनी सेवाएं दे रहे हैं। प्रयाग में आपने 3 महाकुंभ एवं 5 अर्धकुंभ का भी प्रतिनिधित्व किया है। ऐसी महान प्रतिभाशाली आत्मा आज हमारे साथ जुड़ी हैं अपने जीवन के बहुत सारे सुनहरे अनुभवों को लेकर के। ऐसे अनुभव जिनको आज सुनकर के हम भी भाव विभोर और साथ में अंदर से मोटिवेटेड हो जाएंगे। तो शुरू करते हैं और जुड़ते हैं हमारे आदरणीय मनोरमा दीदी से।
ओम शांति। आज आपके बीच में यादों के झरोखों से कुछ पूंजी निकालने का अवसर मिला है।
मुझे यह आदेश हुआ है कि मैं आपसे मुखातिब होकर कुछ साझा करूं अपनी यादों का। आध्यात्म के इस पथ पर जब ये सफ़र शुरू हुआ था तो लगभग छः वर्ष की आयु थी। मुझे याद आता है 1960 में हम लोग फूलों की वादियों में देहरादून में थे और देहरादून में उस समय सेवा केंद्र खुला ही खुला था। एक अधिकारी की दूसरे अधिकारी से ऑफिसर्स क्लब में मुलाकात होती है। मेरे लौकिक फादर गस्टेड ऑफिसर थे और वहीं क्लब में बैडमिंटन के बहुत अच्छे प्लेयर थे। जुडिशियल मजिस्ट्रेट बृजेंद्र स्वरूप गुप्ता, वो भी खेलने आते थे बैडमिंटन। जब अल्पाहार की चर्चा हुआ करती थी तो हमेशा वो दामन बचा जाते थे। उनसे कहा जाता था, गुप्ता जी कुछ तो लीजिए। कहते थे, मेरा आ रहा होगा ना। और उनके घर से कुछ ना कुछ बन के आता था, वो उसे स्वीकार करते थे। तो लोग आपस में जोक करते थे, मजाक करते थे, भाई क्यों गुप्ता जी, अरे अच्छा बना है, आप क्यों नहीं लेंगे? वो हंस दिया करते थे। कहते थे, वक्त आएगा मैं इस बात का जवाब दूंगा। और वो वक्त आ ही गया। उनकी बहुत अंदर से ख्वाहिश थी कि जेलर साहब का परिवार ज्ञान में चले। उन्होंने ये सुन रखा था कि हमारे यहाँ साधु संतों का नित्य आगमन होता है, कोई न कोई अतिथि संत बना ही रहता है। उनका भोजन, उनका प्रवचन, उनका ज्ञान हम सब बैठकर एक साथ सुना करते हैं। और यही कारण था कि उनके मन में बार बार आता था, जेलर साहब को मैं ले जाऊं। एक बार दशहरे के अवसर पे आमंत्रित किए गए प्रोग्राम में, प्रोग्राम में स्वयं जेलर साहब गए थे और उनके साथ साथ कुछ अन्य संबंधी गए थे।
देखकर सुनकर प्रोग्राम लौट आए। जैसे बाबा कहा करता है कि बच्चे कहेंगे बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा है, बस बात वहीं तक रही। वो अच्छा बुद्धि के मार्ग से हृदय तक नहीं गया, केवल कानों को लगा अच्छा है। कुछ दिन के पश्चात हम लोग सहस्त्रधारा गए हुए थे और वहाँ ही माननीय भ्राता गुप्ता जी दीदियों को लेकर पहुँचे हुए थे। सर्किट हाउस के अंदर दोनों में मुलाकात हुई। तो जैसा कि रिवाज है, रस्म है, दीदी से आग्रह किया गया कि आप भोजन स्वीकार करें। आदरणीय प्रेम दीदी ने कहा नहीं, हम लोग भोजन नहीं करते। तो लौकिक बुआ जी थी मेरी, उन्होंने कहा भला क्यों, हमारे यहाँ तो बड़े-बड़े संत खाते हैं, आप क्यों नहीं खाएंगे? प्रेम दीदी ने हंस के कहा आप हमारे आश्रम पर आएंगे तो हम आपको बताएंगे कि हम क्यों नहीं खाते। आश्रम पे आना मुकर्रर हो गया और हम लोग सब अगले दिन से आश्रम पर जाना शुरू किए। गुप्ता जी गाड़ी लेकर आते थे, हम लोगों को लेके जाते थे। सेवन डेज कोर्स हुआ। उस सेवन डेज कोर्स से ज्ञान की नींव पड़ी। साथ साथ पढ़ाई लिखाई चलती रही। कुछ चीज़ें ऐसी हैं जैसे बाबा कहता है ज्ञान, योग, धारणा, सेवा, चारों विषय का कहीं ना कहीं मानस पर असर तो होता है। दीदी का आवाहन करके दीदी को अपने यहाँ बुलाया गया जब सेवन डेज कोर्स हो गया। दीदी सादर आमंत्रित थे, आए भी, बात को रखा उन्होंने। दीदी के आगे एक बड़े से चांदी के थाल में फल रखे गए, नया चक्कू रखा गया। दीदी ये तो स्वीकार करेंगी? दीदी ने बहुत प्रेम से कहा नहीं, हम फल भी नहीं लेते। अब बहुत आश्चर्यचकित होने की बात थी, ये धारणा है। पहले हमारी बड़ी बड़ी आदरणीय दीदियाँ, ये धारणा आज भी है, लेकिन इतने दृढ़ता के साथ उसे पालन करना, जिसका प्रभाव निस्संदेह बहुत बड़ा कि हमारे यहाँ इतने बड़े बड़े लोग भोजन करते हैं, लेकिन हमारी दीदी ने बिल्कुल कुछ नहीं लिया। और वो उनकी धारणा, उनके स्वरूप का जो प्रभाव था, उनके योग का जो प्रभाव था, बहुत अधिक बढ़ा। यहाँ तक कि बहुत अधिक क्रोध करने वाला व्यक्ति, एक तो जेल का मुकद महकमा और उसमें कैदियों से रोज की बातचीत, मुजरिम से पाला, कभी मारा, कभी उन्हें ऐसे ही बंद करवा दिया। तो मशहूर थे जेलर साहब, बहुत गुस्सा करते हैं। मुझे याद है बचपन में जवाहरलाल नेहरू ने उन्हें, माननीय पूर्व प्रधानमंत्री रहे वो, एक मुआयने पर आए थे और उन्हें हाथी दांत की एक स्टिक दी थी, उनके अनुशासन को, उनके प्रबंधन को देखकर। तो हम सब हंसा करते थे कि इनके गुस्से को देखकर दिए, एक निशानी थी वो उनके अनुशासन के नाम पर। तो ये जो चीज़ें हैं, जब दीदी ने समझाया कि नहीं, बिना गुस्सा किए भी तो अनुशासन हो सकता है, उसके लिए ट्राई करना शुरू किया। कुछ ही दिनों में हम लोगों का ट्रांसफ़र बरेली हो गया। बरेली में कोई सेवा केंद्र नहीं था, तो घर पर ही योग का अभ्यास और मुरली का अध्ययन होता था। आदरणीय दीदी का आह्वान फिर किया गया, बरेली आए और बरेली में हमारे यहाँ ही निवास किया उन्होंने, तो भोजन भी यहीं बनना था। अगाध खुशी, इतनी प्रसन्नता शायद कभी हुई हो जितनी प्रसन्नता उन दिनों हुआ करती थी। और दीदी भोजन बनवाते थे, खुद भी स्वीकार करते थे और सब भी स्वीकार करते थे। इतना बेहद का आनंद। जो दीदी हमारे यहाँ पानी नहीं पी थी, उस दीदी ने हमारे यहाँ भोजन किया। और दो तीन दिन शहर में कार्यक्रम हुए, जेल में कार्यक्रम हुए, जेल सुपरिंटेंडेंट के यहाँ कार्यक्रम हुए। लोगों के ऊपर एक बहुत अनोखी छाप लगी। लोग कहा करते थे, कैसे हैं ये चौहान साहब जो रिश्वत नहीं लेते, कैसे हैं जो ये गुस्सा नहीं करते। बहुत सख्त एक ऐसी सर्किल थी, आजीवन कारावास के कैदी थे। तो वहाँ पर किसी भी अधिकारी को रखा जाए, उनका आपस में द्वंद्व होना सुनिश्चित था, पूर्व निश्चित था। किंतु जब इनको दिया गया तो कोई झगड़ा नहीं, वो तो वहाँ पर होता लगा ज्ञान सुना रहे हैं। पूरी बैरिक के अंदर बहुत अच्छे अच्छे स्लोगन्स लिखवा दिए गए और उनको रोज बाबा का ज्ञान नित्य सुनाया जा रहा है। लोगों ने कहा, अरे एक महीना होने को आया, इन्होंने तो किसी काम के लिए बोला ही नहीं, और झगड़ा तभी होता था जब काम के लिए बोला जाता था। तो लोगों ने पूछा, उनमें जो मुखिया था आगे बढ़ कर के आया, बोला, आपने हम लोगों से कभी काम के लिए नहीं कहा, आप क्या जवाब देंगे, एक महीना होने को आया। बहुत प्यार से उन्हें कर्मों की गुह गति समझाते हुए कहा, देखो कोई तो कर्म ऐसे थे जिनके कारण आप लोग जेल में आए, आपको कारागार भुगतना पड़ रहा है, आप अपने परिवार से दूर हो गए हो। तो मैं समझता हूँ कि अब आप ऐसा नहीं चाहोगे अगले जन्म में भी कारागार मिले अथवा कुछ ऐसा दंड फिर भोगना पड़े। जेल का अन्न आप खा रहे हो तो आपको इसको चुकता करना ही चाहिए, और वो चुकता आप परिश्रम करके कर सकते हो। आप चाहो तो जो कार्य दिए गए हैं उनको निपटा सकते हो। बहुत ताकत है आप में, और अब तो परमात्मा की ताकत भी मिल रही है, तो जो काम एक महीने में हुआ वो आप अभी कर सकते हो। तो लोगों के दिल दिमाग में ये बात बैठ गई। मुझे याद है मैं पढ़ा करती थी, जेल में लिखा हुआ था वो स्लोगन जब कभी जाती थी कि इस दुनिया में दो तरह के जादू लगते हैं, एक ईश्वर का, एक माया का। तो मैं नहीं समझती थी कि ये क्या होता है, लेकिन मैंने ईश्वर का जादू तो बिल्कुल सामने साकार देखा कि जिन्होंने मास भर कोई काम नहीं किया, 25 दिन के बाद 5 दिन में पूरे महीने का परिश्रम करके उन्होंने उतना माल बनाया। बहुत आश्चर्य हुआ सबको, और सब इस इंतजार में थे। एक सेंट्रल जेल में 4 जेलर होते हैं, डिस्ट्रिक्ट जेल में एक ही मालिक होता है, लेकिन वहाँ 4 होते हैं और 4 सर्किल बटी हुई होती है। तो लोग सोचते थे कि कोई दिन तो ऐसा आएगा, अरे अभी तो ज्ञान योग हो रहा है, एक दिन देखना आगे क्या होगा। लेकिन आगे तो बहुत अच्छी रिजल्ट आई। और उन कैदियों ने जब परिश्रम करके नित्य के मानक से अधिक माल का उत्पादन करके, कहीं कंबल बनते थे, कहीं साबुन बनता था, कहीं दरियां बनती थी, तो वो उन्होंने जब बनाकर रखा तो जेल सुपरिंटेंडेंट को भी बहुत आश्चर्य हुआ कि ये संभव हुआ कैसे। मुस्करा के एक ही बात, ईश्वर का जादू है। और रियली हम लोगों ने देखा कि वो ईश्वर का ही जादू था। इतना ही नहीं, वहां पर मंगलवार को परेड हुआ करती थी।
तो जब फादर ने कहा जेल सुपरिंटेंडेंट से कि आप चलिए और वहाँ मुआयना कीजिए, बोला आज तक तो चौहान साहब कभी हुआ नहीं, ये आप कैसे कह रहे हो कि वहाँ मुआयना करें, वहाँ के तो कैदी बहुत दुर्दर हैं। बोला कोई बात नहीं, मैं रहूँगा ना साथ में, आप एक बार मुआयना तो कीजिए। बोले कैदी खड़े होंगे परेड में? बोला हाँ खड़े होंगे। बोला बैरिक खुलेंगी? तो वो खुद डर रहे थे कि बंद करवा दीजिए बैरिकों में, उसके बाद मैं मुआयना कर लूँगा। बोला नहीं नहीं आप घबराइए नहीं, हम लोग रहेंगे। और वहाँ पूरी जेल का मुआयना हुआ। ये रिकॉर्ड था बैरिक नंबर टू का कि वहाँ मुआयना हुआ। तो ये परमात्म कृपा कहें, परमात्म ज्ञान का चमत्कार कहें या ईश्वरीय जादू कहें, वो हम लोगों ने आंखों से देखा। बरेली के या क्षेत्र में कोई जब केंद्र नहीं था और बहुत इच्छा थी कि हमारा तो कल्याण हुआ लेकिन औरों का भी कल्याण हो। कुछ दिन बाद गुप्ता जी भी वहीं आ गए, एक से दो हो गए। तो हम लोग आपस में तो मुरली पढ़ते थे, फिर गुप्ता जी के यहाँ से भी उर्मिला बहन उनकी युगल आती थी मुरली सुनाने के लिए। और इतना ही नहीं, फिर धीरे धीरे करके हम लोगों ने स्थान ढूंढा, दीदी से आग्रह किया आप बरेली में केंद्र खोलिए। कौशली दीदी आई, पहला केंद्र वहाँ खुला। तो बरेली के केंद्र की नींव डालने में ये दो महारथी थे। इसके अतिरिक्त हम अगर आगे बढ़ें, कहानी बहुत लंबी है। हम लोग सुल्तानपुर आए और सुल्तानपुर सैनिटोरियम जेल मानी जाती है, जहाँ प्राय टीबी के कैदी रखे जाते हैं। जेलर और डॉक्टर का बंगला साइड से था। वो डॉक्टर कुछ ऐसी दवा लेते थे मदहोशी की कि उन्हें खुद होश नहीं रहता था क्या कर रहे हैं क्या नहीं कर रहे हैं। लोगों को लगता था ये जेलर साहब आ गए, इनकी ख्याति बहुत पहले पहुंच गई थी कि ये कुछ लेते देते नहीं है। अब जेल में हर आदमी सोचता था कहीं तो ये टिकेंगे, अगर दूध में नहीं लेंगे तो अंडे में लेंगे, अंडे में नहीं लेंगे तो मक्खन में लेंगे, कहीं तो कुछ ये अपना शेयर लेंगे। लेकिन नहीं, नहीं लेना है तो नहीं लेना है। लोगों ने कहा कोई युक्ति करो कि इनका जल्दी ट्रांसफ़र हो जाए, इनको दोनों को भिड़ा दो। और उसके खिलाफ उन्होंने मेडिकल ऑफिसर को बोलना शुरू किया। मेडिकल ऑफिसर मेंटली प्रिपेयर हो गया कि मुझे इनसे पंगा लेना ही है। और वो हमसे क्या, सबसे पहले उसने अपनी वाइफ से मारपीट की। बहुत बड़े फ्लैक्स शू कंपनी के मैनेजर की बेटी थी, उनको जब उनके साथ इस तरह का व्यवहार हुआ तो निश्चित है पड़ोसी थे हम, बोलना ही था, किसी ने भी उनको हाथ नहीं लगाया। उनकी सुरक्षा का प्रबंध किया गया, उनके घर के चारों ओर सिपाही लगा दिए गए और उनको पकड़ के एक रूम में बंद कर दिया गया। उनके घर खबर कर दी गई, उनकी मिसेस के परिवार वाले आए, बेटी को सुरक्षित ले गए। अब उसके बाद और उपद्रव, क्योंकि वो अकेले रह गए थे, तो उनके परिवार वालों को बुलाया और बहुत प्यार से उनको सौंप दिया गया। लोग यही सोच रहे थे कि कब ये आपस में द्वंद्व युद्ध करें, कब हम लोग कंप्लेंट करें और कब इनकी विदाई हो, मगर ऐसा कुछ हुआ नहीं। तो हमने ये देखा कि ज्ञान जब आचरण में उतरता है तो कितना मनः शक्ति, मनोबल संपन्न हो जाती है और किसी भी परिस्थिति का सामना सहज किया जा सकता है। तो ये एक जीवन के सामने जीवंत उदाहरण थे कि कुछ भी हो जाए, अगर हम सत्य मार्ग पर सत्य बाप की उंगली पकड़कर चल रहे हैं तो हमारा बाल बांका भी होने वाला नहीं है और सफलता हमको मिलनी ही मिलनी है। तो इस तरीके के बहुत से अनुभव। हम लोग कानपुर गए, वहाँ भी जेल मिनिस्टर मुआयने पर और हम लोग क्लास में मुरली सुन रहे थे। कुछ नहीं तो न्यूज़पेपर की एक बात, एक लाइन न्यूज़ बन गई कि जेलर साहब सत्संग में ब्रह्मा कुमारीज के यहाँ और जेल में मुआयना। नो प्रॉब्लम, आप प्रेम से करिए। तो ये सब चीज़ें जो सत्य पर टिका होता है उसके लिए सोते जगते उठते बैठते निर्भयता वरदान के रूप में मिलती है। क्योंकि हम लोगों को भी बाहर बाहर बंगलों में जगह जगह रहना पड़ा, बहुत स्थानों पर ट्रांसफ़र होते रहे, क्योंकि न लेने वाले के ट्रांसफ़र प्रत्येक वर्ष हुआ करते हैं। लेने वाला तो एक ही स्थान पर कई सालों तक टिका रहता है, लेकिन हम लोग बराबर परिवर्तनशील रहे, जगह जगह नए नए चेंजेस देखने को मिलते रहे। बाबा पर आस्था और सुदृढ़ होती रही। गुरुवार और रविवार तो क्लास मिली जाती थी, कभी भोग के नाम पर तो कभी छुट्टी के नाम पर। उससे भी बड़ा आकर्षण था साकार बाबा के पत्र। साकार बाबा को जब पत्र लिखे जाते थे तो पांचवें दिन उत्तर आ जाता था। हर पांचवें दिन हम लोग लाइन में लगे रहते थे, वो लेटर किसके हाथ आए, बाबा का पत्र मेरे हाथ आए। और बड़ी ख्वाहिश रहती थी कि बाबा का जो पत्र आएगा उसमें अब की बार बाबा ने क्या लिखा होगा। मुझे याद है कि जब बाबा को लिखा कि बाबा ये मुझे बहुत परेशान कर रहे हैं, मुझे बिना लाइट का बंगला दिया गया है, मुझे बिना लाइट का, बिना कैदियों का, कमान का सारा जीवन गुजारना पड़ रहा है, क्योंकि कैदी आते थे तो हेल्प हो जाती थी। कोई नहीं, नौकर रखे गए और लोग रखे गए, लेकिन विदाउट एनी हेल्प सब चलता रहा। तो बाबा ने कहा बच्चे कभी भी भूल के नहीं लेना, और अगर बहुत ही जिद करते हैं तो उसको किताबें खरीद कर दूसरों की सेवा में लगा दो। कभी भी उसको स्वयं भोजन में किसी तरह स्वीकार नहीं करना। तो देखा हमने कि नहीं, लेने से जो साख बनती है वो बहुत अच्छी बनती है। सामना तो करना पड़ता है परिस्थितियों का, तो हम कैसे मालूम पड़ेगा कि विघ्न विनाशक हो गए। ये भगवान शिव के बच्चे हैं, विघ्न विनाशक हैं। विघ्न तो आएंगे ना, ऐसा नहीं कि विघ्न नहीं आएंगे, विघ्न आएंगे, मगर हम कैसे विजय पाते हैं वो हमारी दृढ़ता पर निर्भर करता है। हमेशा एक कक्ष बाबा के नाम पर योग का पहले बनाया गया और वहीं बैठकर हम सब सामूहिक रूप से योग करते थे। कानपुर में आदरणीय दादी जी का सानिध्य मिला तो बाबा की छाप तो मन के ऊपर थी ही। जब आदरणीय गंगे दादी का सानिध्य मिला, अद्भुत, इतनी खुशी होती थी कि गंगे दादी बाबा के उन आदि रत्नों में हैं जिन्हें सबसे ज़्यादा संघर्ष करना पड़ा भगवान के प्रति समर्पिता बनने में। उनकी एक एक बात महावाक्य की तरह लगती थी। और आदरणीय विद्या दीदी गंगे दादी के साथ रहा करती थी। ये लोग समझते थे कि मैं पढ़ने लिखने कॉलेज जाने वाली बहन, अरे मैं कहाँ समर्पित होंगी या ज्ञान की कितनी गहराई मेरे अंदर है। लेकिन बाबा का एक एक महावाक्य जैसे कोई अंदर तक डालता चला जाता हो। लखनऊ में गवर्नर हाउस में सम्मेलन हुआ तो बहुत शौक से मिलवाने के लिए गए माता पिता दोनों प्रेम दीदी से कि दीदी आपको याद है ये वही छोटी सी बच्ची है और दादी के साथ प्रोग्रामों में जाती है, सेवा में रहती है, ऐसा है वैसा है। <coughs> मैंने प्रेम दीदी के आगे बताया कि ये लोग उसके बावजूद भी शादी के बंधन में मुझे बांधना चाहते हैं। ये क्या बता रहे हैं आपको कि मैं सेवा कर, कुछ नहीं करूँगी सेवा एवा, क्योंकि इनके मिजाज जरा पूछ लीजिए। और मुझे मालूम था कि प्रेम दीदी अगर समझाएंगी तो उस बात को कोई भी काट नहीं सकता, क्योंकि मैं उनका समझाना एक बार पहले भी देख चुकी थी।
एक ऑपरेशन होना था जिसके लिए उन्होंने मना किया और फिर उनकी हिम्मत नहीं हुई कि करा लेते। तो प्रेम दीदी ने उस दिन भी लखनऊ में खूब समझाया कि जेलर साहब ये क्या करने जा रहे हो, आप ब्राह्मण होकर के विकारी हत्याला बनाओगे, कसाई बनोगे। बहुत उनको ऐसे पिंचिंग वर्ड्स में समझाया और कहा अभी ले जाओ, दीदी और दादी दोनों कानपुर पहुंचेंगी, आप अभी इस बच्ची का हाथ उनके हाथों में सौंप दो। वहाँ से आए हम लोग, कर्फ्यू लग गया, रास्ते में रुक गए, मॉर्निंग में शोर मचा के किसी तरह कानपुर आए। विद्या दीदी को तैयार किया, युगलों की क्लास हो रही थी तो दादी ने पूछा कौन क्या देगा। क्लास कराते कराते विद्या दीदी ने धीरे से कहा जेलर साहब कन्यादान दे रहे। और जब ये बात आई, कहा क्यों जेलर साहब? बोले हाँ हाँ दादी वो तो आपकी ही है, कहने में क्या जाता है। तो जब ये बात आई कि आपकी ही है तो बोले फिर क्या, तुरंत दान महाकल्याण। दीदी आगे बढ़ के आई और बोली चलो दोनों लोग मिल कर के दादी के हाथों में हाथ दो। तो उनका बड़ा योगदान रहा और उसी समय कन्यादान की बात हुई, दादी के हाथों में मेरा हाथ दिया गया। दीदी भी थी, मुझे याद है। वो घटना बहुत छोटी सी थी लेकिन मुझे बहुत पक्का कर गई। पीछे से खींचने वाले भी कम नहीं थे, बड़े बड़े महारथी थे जिन्होंने समझाया जेलर साहब ये कन्याएं जोश में आके पहले तो चली जाती हैं, बाद में वापस आ जाती हैं, फिर हम लोगों को झेलना पड़ता है, आप कहने में मत आ जाइएगा, जरा सोच समझ करके कन्यादान करिएगा। ठीक है आज आपने कह दिया लेकिन ऐसे मत करिएगा। फिर वही गाड़ी की चाबी जो है उल्टी लग गई और घड़ी भी उल्टी दिशा में घूमने लग गई। दो दिन चार दिन आश्रम पर रही, फिर चलो घर चलो बहुत ज़रूरी है, कोई नहीं है, मेहमान आए हैं। फिर वापस मैं कहूँ मैं नहीं जाऊँगी। दादी कहें चली जाओ, ये जेलर मेरा आश्रम पलट देगा, तुम चली जाओ, देखो क्या कहता है, सुन के आओ। तो इस तरह की ऊपर नीचे की स्थितियाँ झेलती रही, लेकिन मन के अंदर एक बहुत अटूट विश्वास था कि मैं भगवान को समर्पित हो गई हूँ, और जो भगवान को समर्पित हो जाता है वो हीरे की कनी हो जाता है। उसको अगर कोई स्पर्श भी करेगा तो वो अपघात करेगा, उसकी मृत्यु सुनिश्चित है। हीरा कभी चखा नहीं जाता।
जो भगवान के गले का हार बन गया, जो भगवान को अर्पित हो गया, वो निर्माल्य हो गया। अब उसको आप किसी इंसान को स्वीकार नहीं करा सकते। ये मेरे अंदर एक अटूट विश्वास, एक ऐसा दृढ़ विश्वास बन गया था कि मैं बाबा की, बाबा मेरा। और वहाँ से फिर अनेकों उतार चढ़ाव आए, लेकिन मैं बाबा की, बाबा मेरा। और बाबा की समर्पिता बनी। आज बाबा के यज्ञ में हूँ। पचास साल हो गए हैं कहने को, लेकिन कभी-कभी सोचती हूँ, लोग बड़े गर्व से कहते हैं पचास साल हो गए हमें ज्ञान में चलते हुए। मुझे लगता है ज्ञान हम में कितने सालों से चल रहा है। जीवन में ज्ञान को समाहित करते हुए चलती रही, मगर मुझे चैलेंज बहुत पसंद है। और वो चैलेंज जो सामने से दिए जा रहे हों, क्या ज्ञान जो आप सुना रही हैं प्रैक्टिकल है? जी हाँ, प्रैक्टिकल है। हर कसौटी पे खुद को कसने को हमेशा तैयार रही। और एक दावा किया करती थी कि अगर हमारे कथनी और करनी में भेद हो तो आप हमें बताइएगा, हम ये बैच उतार के रख देंगे, उसी दिन रख देंगे। हमारे यहाँ जो कहा जाता है वही किया जाता है। और केवल आप हमको यहाँ गद्दी पर मत देखिए, गद्दी पर तो हर आदमी बहुत संतुलित बोलता है। हम जब बाहर हों, जब हम समाज में हों, जब हम कुछ कर रहे हों, सफ़र कर रहे हों, उस समय देखिएगा अनकॉन्शियसली जब चल रहे हों, क्या हमारी कथनी और करनी में साम्य है? और आज तक मेरी ऐसी परीक्षा किसी ने नहीं ली कि नहीं आपकी कथनी और करनी में साम्य नहीं है कि मुझे बैच उतारना पड़े। जब मुझे एकाएक यहाँ रखा गया प्रयाग की भूमि में, मैं लखनऊ थी और दादी जी मुझे लेकर आए कि चलो तुम्हें इलाहाबाद चलना है। लोगों ने कहा कहाँ जा रही हो, वहाँ तो बड़ा मुश्किल है। लेकिन दादी की आज्ञा, गुरु की आज्ञा, सर माथे चल दी, कुछ नहीं आगे कुछ नहीं पीछे। और गंगे दादी इतने प्यार से मुझे गोद में, जिसको कहते हैं बिठा के लाना, उस तरीके से यहाँ तक लेकर आई। मेरे साथ रही वो छः दिन लगातार गंगे दादी इलाहाबाद के अंदर रही। जब उन्होंने मुझे चार्ज दिलवाया, यहाँ की एक एक चीज़ की लिस्ट बनाई, दादी ने अपने आँखों से देखा क्या है क्या नहीं है।
तो दादी के उस दिनों के सानिध्य को भी याद करती हूँ कि कैसे दादी एक एक चीज़ की शिक्षा दिया करती थी, एक एक बात की समझानी दिया करती थी। और दादी ने एक बार मुझे यहाँ कहा, मैंने अवज्ञा की, बेशक मैं, मैं खेद है मुझे इसके लिए। दादी ने कहा क्लास में मनोरमा कुछ तुम कविता सुनाओ, कुछ सुनाओ। मैंने कहा नहीं दादी सॉरी, आप मुझे यहाँ मत कहिए। कुछ लोगों ने कहा बड़े गर्व से, यहाँ से हमारे दो बहनें तीन बहनें विदा हो चुकी हैं, अब मनोरमा बहन आई हैं, क्या होता है। तो मैं हंसती थी कि डीएम ट्रांसफ़र होगा, रहेगा तो डीएम ही ना, अगर कोई किसी कारण से अपग्रेड भी हुआ तो एडीएम हो जाएगा, लेकिन चपरासी नहीं हो जाएगा। बहन अगर यहाँ से गई है तो बहन ही रहेगी, बड़े सेवा केंद्र पे नहीं छोटे पे रहेगी। लेकिन जो नेतागिरी करते हैं वो कितने दिन? केवल पाँच साल, कहाँ हो? तो मैंने देखा कि यहाँ संभालने में मुझे बाबा मिनट मिनट पे जैसे रहनुमाई करता हो, राह दिखाता हो। जब मुझे कुछ समझ में नहीं आया, मैंने मौन लगा लिया और एकदम मौन होकर बैठ गई। केवल योग, सुबह भी केवल योग, शाम को भी। परिणाम, यहाँ का वातावरण सात दिन के अंदर पूरी तरह परिवर्तित हो गया। क्या भाई बहन, क्या आसपास, क्या मकान मालिक, माना एक चेंज मैंने देखा मेडिटेशन से और मौन से आया। मुझे प्रयाग की धरनी पर सेवा करते हुए बेहद खुशी होती है कि ये दादियों की कर्मभूमि रही है। दादियों ने यहाँ बालू में बैठकर लोगों को ज्ञान सुनाया है। ये वो भूमि है प्रयाग की जहाँ इतिहास रचे गए हैं। मंडन मिश्र और शंकराचार्य के शास्त्रार्थ के बाद यहाँ ही तुषाग्नि में प्रवेश किया गया था। कुमार गौरव ने यहाँ ही प्रवेश किया था। तो ऐसी बहुत सी चीज़ें हैं जो यहाँ विख्यात हैं और हमारी दादियों ने भूमि पर बैठ करके बाबा का ज्ञान सुनाया। ये वो जगह है जहाँ सबसे पहले निमंत्रण मिला। पटना का निमंत्रण यहाँ से मिला, कानपुर सेवा केंद्र खुलने का निमंत्रण यहाँ से मिला। तो प्रयाग की धरनी से दादियों को आदर सहित आमंत्रण मिला जो केंद्र खुले, और उसके बाद आमंत्रण पर ही केंद्र खुलेंगे, ये एक नियम बन गया। ये घटना पुरानी है, 1954 की है। आज भी जब मैं निकलती हूँ उस चमेली बाई धर्मशाला से, जहाँ हमारी दादियाँ एक कमरे में रही, बड़ी दादी इतिहास सुनाया करती थी कि कैसे एक रुपए में दस लोग भोजन किया करते थे। नमन करने का मन करता है और नमन करती भी हूँ कि वो तीर्थ है जहाँ दादियाँ रही हैं। मुझे याद है शुरू शुरू में एक बार मैं एक ब्लॉक बनवाना था शिव बाबा का किरणों वाला, एक ब्लॉक वर्क्स आया, इलाहाबाद ब्लॉक वर्क्स, वहाँ गई। सामने वाले सज्जन ने बड़े उससे पूछा, वो प्रकाशमणि कहाँ है? मुझे बड़ा ऑड लगा और मैंने कहा, बड़ा मतलब अजीब सा हो गया मेरा मन, और मैंने उनसे कहा आप उन्हें कैसे जानते हैं? प्रश्न का उत्तर तो नहीं दिया, उलट के प्रति प्रश्न किया, आप उन्हें कैसे जानते हैं? तो कहने लगे, बेटा तुम्हारी तरह थी जब वो यहाँ आई थी, आज की बात नहीं है, बहुत पुरानी बात है। मैंने उनसे पूछा, जिज्ञासा बढ़ गई, मैंने कहा फिर? तो बोले मैंने उनको एक लाख पर्चे छपवा कर दिए थे, ये सेवा की थी निःशुल्क। तो मेरा मन श्रद्धा से झुक गया कि वाह रे प्रयाग, वाह रे प्रयाग की धरनी और वाह रे ये शख्सियत कि जिसने उस समय दादी जी को, जब कोई ब्रह्मा कुमारीज को बहुचर्चित और बहुपरिचित के दायरे में नहीं रखता था, उस समय तो सेवाएं शुरू ही हो रही थी, और उस समय उन्होंने, दादी जी ने उस शख्सियत से इतने पर्चे छपवा लिए। आज भी हम लोग कहीं जाते हैं तो यही कहते हैं, भाई भगवान का कार्य है, आप कुछ कंसेशन कर दीजिए, बट मुंह से ये नहीं निकलता कि आप बिल्कुल फ्री कर दीजिए। हमारी दादियों ने कैसे कैसे सेवाएं कराई हैं। तो ये दादी की कर्म भूमि है। किसी को गद्दी मिलती है, सिंहासन मिलता है, मुझे कर्म भूमि मिली है। तो इस प्रयाग की धरनी पर सेवा करने पर ऐसा लगता है कि ये मेरा बहुत बड़ा सौभाग्य है कि मुझे कर्मभूमि मिली है और मैं यथासंभव यथाशक्ति सेवा का कार्य यहाँ निर्वहन कर रही हूँ। अभी तक लगभग चार महाकुंभों में अपने ईश्वरीय विश्वविद्यालय का प्रतिनिधित्व किया मैंने, और हमारे महारथी भाई बहनों ने अपनी ज्ञान बरसात की। मैं शुक्रगुजार हूँ इस प्रयाग की धरनी के कि जहाँ मुझे प्रति वर्ष माघ मेले में सेवा करने को मिलता है, जो अपने आप का अनूठा अंतर्राष्ट्रीय मेला है, और हर बारह साल छः साल में कुंभ में सेवाएं मिलती हैं जो संपूर्ण विश्व की होती हैं। तो मैं दादी की शुक्रगुजार हूँ जिन्होंने जिन्होंने मुझे यहाँ रखा और सेवा के निमित्त बनाया। ओम शांति।
हम बहुत बहुत धन्यवाद करना चाहेंगे मनोरमा दीदी का कि आपने आज हम सभी के साथ जुड़ कर के हमें बहुत सुंदर अनुभवों से लाभान्वित किया। ऐसे अनुभव जो हम में से कई लोग नहीं जानते थे और अब सभी ब्राह्मण बहुत खुश हैं कि आज आपके साथ अपने अनुभवों को सुना है। आपके अनुभव हम सभी के लिए प्रेरणा स्रोत के रूप में कार्य कर रहे हैं और हमें ज़रूर प्रेरणा दे रहे हैं कि हमें भी यज्ञ में रह कर के कैसे इन सेवाओं में अपना सहयोग दे सकते हैं। आपने अपने अनुभवों से हम सभी को प्रभावित भी किया और सराबोर भी किया। हम आपका बहुत बहुत धन्यवाद करते हैं। आपने विशेष आज समय दिया और हमारे साथ जुड़े, हमारे ब्राह्मण परिवार को प्रेरणा दी। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आज इस कार्यक्रम को हम यहीं समाप्त कर रहे हैं और उम्मीद करते हैं कि इन सभी अनुभवों को हम अपने जीवन में याद रखें और जहाँ पर भी हमारे को मुश्किल का सामना करना पड़े, ऐसे योग के, ज्ञान के और सेवा के अनुभवों को हम अपने जीवन में याद करके फिर से मोटिवेटेड हो जाएं। तो अगले हफ्ते हम फिर से आप सभी से मिलेंगे इसी कार्यक्रम में अनुभवों की लेन देन। तब तक के लिए ओम शांति।